Hello friends, good morning once again, welcome to my channel spreading Gyan. अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों दोस्तों हमने अपनी पिछली क्लासेस के अंदर भारत का जो नदी तंत्र था उसको पढ़ा। अब दोस्तों हम पढ़ेंगे भारत की प्रमुख झीलें। दोस्तों हम टॉपिक के अंडर में कवर करेंगे झील किसे कहते हैं, झीलों के क्या क्या प्रकार होते हैं, भारत के अंदर राज्य प्रमुख राज्यों के अंदर कौन कौन सी प्रमुख झीलें हैं और उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य हैं। और उसके बाद में दोस्तों हम पढ़ेंगे कौन कौन सी जो झीलें हैं वो एज ए रामसर साइट जो है वो ऐड की हुई है। दोस्तों दोस्तों जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि टॉपिक थोड़ा सा लंबा है, इसलिए हम इस टॉपिक को दो पार्ट के अंदर कवर करेंगे। दो पार्ट के अंदर हम कवर करेंगे। पहले पार्ट के अंदर झील और उसके प्रकार क्या रहेंगे उनके बारे में देखते हैं, और अगले टॉपिक पार्ट के अंदर हम देखेंगे दोस्तों विभिन्न राज्यों की प्रमुख झीलें और उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य। दोस्तों उसके साथ ही हम देखेंगे रामसर साइट कौन कौन सी झीलें हैं। ठीक है, चलते हैं आज की क्लास में हम देखते हैं दोस्तों कि झील किसे कहते हैं। झील जनरली क्या होता है कि जैसे कोई भी आपने जनरली इस डेफिनेशन से आप अवेयर होंगे, आपने देखा भी होगा कि कहीं कहीं पर क्या होता है, एक जगह पे पानी इकट्ठा हो जाता है और उसके चारों तरफ ज़मीन जो है लैंडलॉक हो जाता है, वो स्थल से घिरा होता है। सामान्य भूतल में स्थित विशाल गड्ढे होते हैं जिसमें पानी भरा होता है। झीलों का पानी प्राय क्या होता है, स्थिर होता है। ठीक है, नदी की तरह बहता नहीं है, स्थिर होगा ही क्योंकि उसके चारों तरफ क्या होता है, भूखंड होता है, इस वजह से वो कहीं पे भी बाहर मुंह नहीं कर पाता है दोस्तों। ठीक है, डेफिनेशन क्लियर हो गई। जनरली डेफिनेशन नहीं पूछता है, परंतु हम टॉपिक कवर कर रहे हैं इसलिए थोड़ा सा पता होना चाहिए दोस्तों। परंतु यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है कि झील कितने प्रकार की होती हैं। झील मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। एक दोस्तों प्राकृतिक झील होती हैं और दूसरी क्या होती है, मानव निर्मित झील होती है। दूसरी कौन सी, मानव निर्मित झील होती है दोस्तों। प्राकृतिक झील जो होती हैं उसको भी दोस्तों दो भागों, उसके भी कितना, पांच भागों में बांटा जाता है। कितने दोस्तों, पांच भागों में बांटा जाता है। पहली कौन सी है, हिमानी द्वारा निर्मित। हिमानी द्वारा निर्मित क्या होता है, आपने देखा होगा पहाड़ों के अंदर क्या होता है, जब ग्लेशियर पिघलने लगते हैं, हिमनद या ग्लेशियर जो होते हैं over a period of time और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दोस्तों क्या है, वो ग्लेशियर पिघलते हैं। और वो पिघलते हो पिघलते हैं तो क्या होता है, पहाड़ों के अंदर पथरीली ज़मीन है, ठीक है, और गड्ढे ऑलरेडी बने होते हैं, तो ग्लेशियर पिघल के उन गड्ढों के अंदर पानी इकट्ठा कर देते हैं और इससे जो झील निर्मित होती है उसी को क्या बोलते हैं, हिमानी या हिमनद द्वारा निर्मित झील दोस्तों। उत्तराखंड की नैनी झील, उत्तराखंड की राक्षसताल झील, इन झीलों का एग्जाम्पल है दोस्तों। ठीक है, अगला देखते हैं विवर्तनिक और हलचलों द्वारा निर्मित झील। विवर्तनिक और हलचल क्या होता है दोस्तों, जब पृथ्वी की प्लेट्स जो इंटरनल प्लेट्स हैं, कोर प्लेट्स और प्लेट्स में जब आपस में टकराव होता है तो उनमें मूवमेंट होता है। उस मूवमेंट की वजह से क्या होता है, कहीं कहीं पर पृथ्वी में क्या होता है, गड्ढे क्रिएट होते हैं और कहीं पर जमीन ऊपर की ओर उठती है दोस्तों। ठीक है, जब गड्ढे, जहाँ पे गड्ढे क्रिएट हुए हैं वहाँ पर क्या होता है, बारिश का पानी या कहीं से पानी अगर वहाँ पे धीरे धीरे इकट्ठा होता है तो उससे क्या होता है, झील का निर्माण हो जाता है और उसी झील को क्या बोला जाता है, विवर्तनिक हलचलों द्वारा निर्मित झील। जैसे कि कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर। और जम्मू एंड कश्मीर की जो वुलर झील है दोस्तों, वो भी एक विवर्तनिक हलचलों द्वारा निर्मित झील है। अगला है ज्वालामुखी पर्वतों द्वारा निर्मित झील। अब आप सोच रहे होंगे ज्वालामुखी पर्वतों द्वारा निर्मित झील कैसे बनती है, तो दोस्तों जब ज्वालामुखी पर्वत जो होते हैं ना, उसमें जब विस्फोट होता है तो जो लावा निकलता है वो कहीं ना कहीं से निकलता है, तो इस पार्ट को क्या बोलते हैं, क्रेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्रेटर। क्रेटर से लावा निकलता है। और सारे ज्वालामुखी एक्टिव नहीं रहते, बहुत से ज्वालामुखी क्या होते हैं, सुप्त ज्वालामुखी होते हैं। एक बार फट गया उसके बाद में सदियों तक क्या होता है, वो सुप्त पड़े रहते हैं। तो क्रेटर तो बन गया उसके अंदर, ठीक है, और वो ज्वालामुखी क्या है, सुप्त पड़े हुए हैं, सुस्त हैं दोस्तों। तो बारिश का पानी आके उसके अंदर क्या होता है, पानी भर जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इस झील को क्या बोलते हैं, ज्वालामुखी झील, या इनको क्रेटर झील भी बोला जाता है, क्रेटर झील भी बोला जाता है। महाराष्ट्र की जो लोनार झील है, कौन सी, लोनार झील जो है दोस्तों, क्रेटर झील का ही एक उदाहरण है, क्रेटर झील का ही उदाहरण है। अगली दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है Lagoon झील। कौन सी, Lagoon झील। इसमें से एग्जाम, एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। समुद्र के किनारे में क्या होता है, जब आप कभी देखेंगे india के मैप का, तो मैप क्या होता है, ऐसे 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 मैप रहेगा india का मैप नीचे से ना। तो ये वाला जो एरिया जैसे इस टाइप से क्या होता है, इसके अंदर समुद्र का पानी आता है। समुद्र का पानी जब आता है तो पानी भरता जाता है, पानी के साथ में समुद्र के साथ मिट्टी भी आती है, कचरा भी आता है, कुछ और भी चीज़ें आती हैं। तो वो क्या होती है, तट पे इकट्ठा होती रहती है। तो ये पानी जो है धीरे धीरे वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, वापस बाहर जो है जा नहीं पाता है दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से जो झील का निर्माण होता है ना, उसको क्या बोला जाता है, Lagoon झील बोला जाता है। और ये खारे पानी की झीलें होती हैं। उड़ीसा की चिल्का झील, केरला की वेमनाड झील, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु की पुलिकट झील जो है, इस तरह की झीलें हैं। वायु द्वारा निर्मित झील कौन सी होती है, जैसे क्या होता है, मोस्टली ये झीलें जो होती है जहाँ पे ज़्यादा हवाएं चलती है वहाँ पे क्या होती है, हवा क्या करती है, मिट्टी को उठा करके लेके चली जाती है और धीरे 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 मिट्टी के कटाव की वजह से क्या होता है, वहाँ पे गड्ढे बन जाते हैं और उन गड्ढों में पानी भरने लगता है। तो उससे निर्मित जो झील होती है उसको क्या बोलते हैं, वायु द्वारा निर्मित झीलें भी बोलते हैं। इनको दोस्तों क्या बोला जाता है, पलाय झील भी बोला जाता है। क्या, पलाय झील भी बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगली देखते हैं मानव निर्मित झीलें। मानव निर्मित झीलें वेरी सिंपल आंसर। इसका क्या है दोस्तों, मानव जो झीलें बना लेता है, मानव जो झीलों का निर्माण करता है उन्हें कृत्रिम झील या मानव निर्मित झील कहते हैं। इनका जनरली सिंचाई के लिए, विद्युत उत्पादन के लिए आदि के लिए दोस्तों निर्माण किया जाता है, ठीक है। तो इसमें सबसे प्रमुख कौन सी है, सबसे प्रमुख है दोस्तों गोविंद वल्लभ पंत सागर। याद रखिए गोविंद वल्लभ पंत सागर। ये जो झील आप फोटो देख रहे हैं ये दोस्तों चंडीगढ़ की सुगना लेक है, चंडीगढ़ की सुगना लेक है, ठीक है। सबसे पहले आती है गोविंद वल्लभ पंत सागर। मैं बोलता जा रहा हूं, आप अपने नोट्स के अंदर लिख लीजिएगा दोस्तों। यह जो है रिहंद नदी पर, कौन सी नदी पर, रिहंद नदी पर, रिहंद नदी पर दोस्तों, कहाँ पे, यूपी में रिहंद नदी पर जो है वह पानी को रोक करके बनाई गई है। कौन से जिले में है, तो सोनभद्र जिले में है। कौन से में, सोनभद्र जिले के अंदर है दोस्तों, ठीक है। और रिहंद जो है यह किसकी, सोन नदी की सहायक नदी है। कौन सी नदी की, सोन नदी की सहायक नदी है दोस्तों, और सोन गंगा की सहायक नदी है। और भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। अगली गांधी सागर झील, यह दोस्तों कहाँ पे? चंबल नदी पर एमपी के अंदर बनाई हुई है। उसके बाद जयसमंद झील अरावली के दक्षिण पूर्व और एशिया की दूसरी सबसे बड़ी झील है, ठीक है, दूसरी सबसे बड़ी झील है। गोविंद सागर झील दोस्तों ये कहाँ पे है? यह सतलुज नदी पर बनाई गई है। सतलुज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध जो है, भाखड़ा डैम, भाखड़ा डैम जो है वहाँ पे बनी हुई है। हिमाचल प्रदेश के कहाँ? बिलासपुर में है, बिलासपुर के अंदर, ठीक है। पंचपदरा झील राजस्थान के अंदर है। इसके अलावा भी और कौन सी झील है दोस्तों? सबसे इंपॉर्टेंट आप याद रखिए, हुसैन सागर झील। कौन सी? हुसैन सागर झील कहाँ पे है ये? हुसैन सागर दोस्तों कहाँ पे है? तेलंगाना के, तेलंगाना के हैदराबाद के अंदर है। और हैदराबाद और सिकंदराबाद दोनों को अलग करती है। हैदराबाद और सिकंदराबाद को अलग करने वाली जो झील है उसका नाम क्या है? हुसैन सागर झील है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपका सारा कंप्लीट, और ये जो पिक्चर दिखा रखी है इन सारी झीलों के बारे में हम कल के वीडियो के अंदर पूरा डिटेल के अंदर पार्ट टू के अंदर देखेंगे दोस्तों, ठीक है। अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। जय हिंद साथियों।